गुड मौनिंग स्टूडेंट्स, आज हम साइन्स का जो लेसेन नमबर फॉर लेकर चल रहे हैं, स्टेट सॉफ मैटर, आज में इसका लेक्चर नमबर फॉर लेकर आई हूं, आपके पास मैल्टीं, अपके पास क्या होता है कैते हैं, आईसमेल्ट हो गई है, आइसक्रीम मै जब इसे क्या मिलती है गर्मी मिलती है आप मैं आपको इसे एक्जाम्पल देती हूं बरफ है विटे जब तक वो थंड में है यानि फ्रीज में है तब तक तो वो जमी रहेगी लेकिन जब आप उसे बाहर निकाल दोगी उसे हीट मिल जाएगी हमारा एटमोसफेर में तो पिघलनी शुरू हो जाएगी इस प्रोसेस को क्या कहते हैं मेल्टिंग यानि पिघलना कहते हैं वेज एक सॉलिड को कठोर को गरं किया जाता है इस पार्टिकल इसके कण होते हैं स्टार्ट मुविंग वो चलना शुरू कर देते हैं फास्टर बड़ी तेजी से एंड से एक स्टेज आजाती है, comes when they overcome the force of attraction. Finally, उसकी वो स्टेज आजाती है, जब उसके अंदर पावर हो जाती है, किसकी attraction की, attraction होता है, आकर्शन, attraction होता है, आकर्शन की उसके अंदर के आजाती है, पावर आजाता है, between them. At this stage, the particles are move apart, इस stage पे, इस प्रक्रिया पे, जो कन है, move apart, वो एक दूसरे से दूर हो जाते हैं, from each other and in case of liquid, एक दूसरे से दूर हो जाते हैं, किसके liquid के case में, now you can understand why an ice cube melts to become water when kept in a warm place. आप, मैंने आपको तो starting में यह example दे दिया है, इन्होंने किसका example दिया है, अब आपको ice cubes का, यानि ice के च्छटे-च्छटे टुकडे होते हैं, टुकडे आपने tray देखी होगी, उसमें, कुछ square type से में, square shape में क्या होते हैं, ice होती है, तो उसे क्या कहते हैं, ice cubes कहते हैं, यह liquid changes into solid on cooling, जो liquid होता है, change into solid, वो दुबारा से किस में change हो जाता है, solid में, कठोर में, on cooling, थंडा होने पर, आगर बरफ थी पहले, heat के पास ले गए, वो पिंगल गई, लेकिन उसको दुबारा से उसी पानी को हम फ्रीज में रखेंगे, तो वो दुबारा जम जाएगी, this is called freezing, इसे क्या कहते है, freezing को जमना, जमना या ठंडा, for example, water changes into ice on cooling, मैंने आपको example दे दिया, the particles move closer on cooling and they are not able to move freely, the particles move closer, जब वो ठंडे हो जाते हैं, जब वो गरम हो जाते हैं, तो particles क्या हो जाते हैं, दूर दूर हो जाते हैं, जब वो ठंडे हो जाते हैं, तो particles क्या हो जाते हैं, close हो जाते हैं, they get arranged in a fixed pattern as in solid, वो दुबारा से ठंडे होने के बाद क्या हो जाते हैं, fixed pattern में solid जिस रूप में होता है उसी में जम जाते हैं दस हीटिंग एंड कूलिंग चेंज इंटू अरेंग्मेंट ऑफ दा रिजल्टिंग चेंजिंग स्टेट्स ऑफ मैटर इसलिए पदार्थ की क्या होती है लिक्विड की यह अवस्थाएं होती है देखिए आइस मेल्टिंग फ्रीजिंग वाटर पहले क्या है आइस क्या हो गई मेल्ट हो गई ठीक है पिंगल गई पिंगलने के बाद इवेपोरेशन वश्पे करन हो गया यह स्टीम के रूप में निकल रही है लेकिन दुबारा से वही प्रोसेस जो मैंने आपको समझाया उपर पिंग प्रोसेस सो आज के लिए केवल इतना ही जहां जितने लेक्चर्स हो गया आज ही आपका लेक्चर नंबर फॉर था सभी वीडियोस को दुबारा से देखेगा अगर आप वीडियोस को बार बात देखते हैं तो आपको बुक वर्क फिल करना बहुत एजी रहेगा थे झाल युद झाल वड़ खिल इतना ही जे जाए इतना ही जा लेक्चर